तो हेलो पैर बच्चों, कैसो आप सभी, I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होगे, तो आज की इस वीडियो में हम देखिए सबसे महतुत डरिवेशन हम देखने वाले हैं, वह है आपका गति के स्वमिक्रों का डरिवेशन, यह जो गति के 3 स्वमिक्रों का डरिवेशन, यह जो कि आज हम बहुत इजी तरीके से आपको ट्रिक्स के साथ हम दोस्तों इन तीनों का डरिवेशन कराने वाले ठीक है पूरे फिजिस के तो हमने आपको बताया था कि कैसे निकाला जाता है कैसे इसका डरिवेशन होता है ठीके क्लास 11 फिस के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है चाहे वार्षी प्रिक्षाओ वार्धवार्षी को कैसा भी जामों ठीक है कहीं बेभी यह आज सकता है कि इसको कम मत समझेगा तो चलिए पैरवचो एक वीडियो को छोड़ा सा लाइक आप कर दिजिएगा पैरवचो बिना पकी टाइम वेस्जिक्स करते हो बिना आशacha थस्टार्ट कर देते हैं यहां आप हम एक बारे में पता और चाहिए आप जोर एक बर इनके बारे में बेसिक चीजे पढ़ लीजेगा ठीके वैसे गत्य है जो तीनों के तीनों समिकण है पर अ बिदा निकालेंगे्गे समाकलन का यूज़ करए यूज करेंगे पर इसको बूला गया है कलना बियुदा गठी को गठी के समिकण . यहां पर समागलन के बारे में बेसिक चीज़ें हमें पता और चाहिए तभी पेरचो आप समीकर को असान तरीके से जित्क्यों में आप ड्रिवेट कर सकते हो कुछ भी हाड आपको नहीं लगेगा ठीक है यही दिक्कत हुता है बच्चे बेसिक चीज़ें ही नहीं समस्ते है और ड्रेक्ट कहते कि रोने लगते कि हमें नहीं आ रहा है हमें नहीं आ रहा है तो यहां पर पहले आईए समागलन के बारे में एक मिनित में जी हाँ जादिस हमें नहीं लेंगे आपका बस एक मिनित में समागलन का पेरचो बेसिक ज्यान आपको हम इस वीडियो में अभी सम्माक्लन का बेसीक मतलब यही होता है पैर्ट को आपका जोडना यानि कि addition सम्माक्लन का मतलब क्या होता है आपका जोडना बस आप यही आ लखनो यानि कि अगर आप किसी भी dx का सम्माक्लन कर r Sami यानि कि पहरेइ repositories पाुरह कोना थ्याचन जोड़ते जाहआँ पैज़ो तो Syd które पूरा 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 यत्षछ लमभाई का तारी वन जाएगाम यानि कि ये वापस एकस बन जाएगा सि medidas अगर हमने आपस कहाता है lowest कि आप DT का समाक्राण करो, तो कि DT का समाक्राण आपको पूरा का पूरा क्या देगा, समय देदेगा, T देदेगा, सफली, ठीके, तो ये तोस्तों, कुछ-कुछ चीजे याद दखरो, कि DT का समाक्राण T हो जाएगा, ds तो समाकलन x हो जाएगा इस तरह आपको ds का समाकलन आपका s हो जाएगा पैरेच्चो ठीक है तो यानि कि यह छोटे छोटे चीजों को जोड़कर हमने पूरा का पूरा दोस्तो मंजिली खड़ा कर दिया जोड़ना ही समाकलन का अर्थ होता है आपकलन का चीन जो समाकलन का चीन होता है वो कुछ इस तरह सर्प की तरह होता है ठीक है आप इसका एक छोटा सा बेसिक फ़र्मुला आपको याद रखना है अगर किसी भी पैरेच्चो x है ठीकि उसकी पावर n है और इसका हम समाकलन करने dx के साप एक जितिक है तो यहाँ पर इसका जो सीधा फर्मुला निकल कर आता है वो होता है x की पावर चिहां n प्लस 1 अपॉन यहीं सेम चीज आपको नीचे लिख देना यानि की समाकलन जैसा ही हम करेंगे ना जो पावरे जो पावरे उसमें एक जुड़ जाएगा और सेमox वृब चेह जाएगा जो पावरे एक जुड़ जाएगा सेम वृब चेह उसलिज दोसे anywayeh उतर जाएगे बस एह ज्या लग रखना अप समाकलन न निच्ची समाकलन एक होता है आपका निच्ची समाकलन दोनों में फर्क क्या होता है सर देखो आपका निच्ची समाकलन होता है इसमें आपको कोई चीज निच्ची नहीं होता है बस आप समाकलन करें हो बस समाकलन करके जायो गयो काम हो गया आपका अलेकिन निच्ची समाकलन का ही पराइचो यूज़ करके गती के समिकड को निगालना है ठीक है और दीची समाकलन का फर्मुला क्या होता है इसमें भी वही रहेगा यानि कि X T power N Dx का आप समाकलन कर रहे हो ठीक है बस इसमें आपका सीमा लग जाएगा यानि कि A से B आपका दोस्तों एक सीमा लग जाएगा A एवं B आपकी क्या हो जाएगी सीमा हो जाएगी और यह हमें क्या बताएगी परचो यह हमें बताएगी सुरू वस्तु सुरू कहां से होगी एवं यह हमें बताएगी अंत जी हां सुरू बताएगी एवं अंत बताएगी यह सीमा जो लगेगी इसलिए ठीके बस यही आपको दिया लगेगी यह दोड़ों की दोनों सीमा लिखेंगे इसी के आधार पर दोस्तों हम लिखते हैं इसी कहीं हम flowers ability प्रेशुक में ऐनन्ति यहां पर x x कहीं लिखा हुआ है सुरू x कहीं लिखा हुआ हैं थीक है चाहिये इसिमें फश्रुमला आपको क्या लगा दियाना है सिंप्ली वही फ़र्लल लगेगा जनी की बहुत आसान वही फर्वुला S कि प़अफ एण प्लस one, बठे में एंट प्लस one, ओके यही फर्वुला रखं़ देना है बाकी जो सीमा है उसको बस यहाँ पर उतार देना है we're उसके बाग आख्री काम आपको कर देना है X की जगह यहाँ पर उपर वाला सीमा रखेंगे पहले पहले क्या करेंगे उपर वाली सीमा को रखेंगे उपर में जो है आपके सीमा भी S की जगह भी रखेंगे पहले तो B के पौर N प्लस 1 बटे में N प्लस 1 ये तो उतार देंगे सिम्मूल ठीके फिर नीचे वाली सीवा को रखेंगे एस की जगा अपर ऊपर वाली रखेंगे ऑपर रखे दो आपका दोस्तों निची समाकन complete होता है पह तो विक्तरी कप के है पहरे चूजव तुम्हारा वेग तुम्हारा प्लावा यह मैसे कशक्रा। दूसरा समीकड निकालने वाले हो यानि कि तुम्हारा का मतलब यहाँ पर क्या है यह देखिए तुम्हारा का मतलब आपका वेग ही है पैल्चो तुम्हारा का मतलब दुबारा से यहाँ पर आपका तौरण है सिंप्ली ठीक है तो यहाँ पर आप बस क्या करोगे पहला समिकर जब आपको निकालना होगा तो आप तौरण का फौर्मुला ल पिर आप दूसर समिक्ड निकालोगे इसी तरह तीसा समिक्ड में आपको दुबारा तुरण का पैचो फारूला लिखना है और समाकलन कलम हम आपको बताएंगे करना है पिर तीसा समिक्ड आपका आजाने वाला है पैचो तो यह आप ध्यान रखना इसा में तुम्हारा वेक तुम्हारे यानि की प्रत्रम समिक्ड में तौरण का फारूला दूती समिक्ड में वेक का फारूला तीसरे समिक्ड में दुबारा तौरण का फारूला का यूज होगा ओके तो आईए पैरेचो आप गती करते हैं नहीं किया वस्तु को गती मिलाते हैं और तीरो समिकड को खटा-खट डरिवेट करने वाले आप देखिए तो माल लेते हैं पैरेचो आपका ये वस्तू है ये आपका पैरेचो वस्तू है जो गती करने वाला और इसी के लिए हम समिकर निकालेंगे वस्तु आपका गती कर रहा है मालो इसका प्रामिक वे क्या U है T बराबर 0 पर पैचो इसका प्रामिक वे क्या U है ठीक है और इसमें इस गती में पैरेबचो जो त्वरण है मालो त्वरण आपका कितना लग रहा है अब वस्तु का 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 वस सस्थापन दोस्तों इसने वस्तू ने ते cry कर लिया है यानिकि वस्तापन इसका माँलो अब एस हो गया बेले जीरो था लेखिन अब एस होगया लासट में और वस्तू का वेग आपका क्या हो जाएगा अंतीम कि यहां तुमारा वेक तुमारा यानिकी त्वरंड के सुत्र से और जो तोरण का formula होता है A, A बराबर क्या होता है, D V by D T होता है, ये formula होता है पर जो तोरण का, तो इसी formula का use करेंगे, D T को इधर पहले गुड़ा करते ही, तो D T इधर गुआ तो क्या हो गया, D A, D T बना बराबर का D V, फिर यहाँ पर प्रैच वह हम क्या करेंगे, समाकरण आपको करना है, खया है, तो मिचन मिची समाकरण में हम क्या करेंगे, पहले तो चीन लगाएंगे, जो चीन होता है, ऐसे वाला बराबर में, ऐसे बन गया यान कि समय आपके 0 से लेकर टी तक गया है ठीक है तो यहाँ पर समय के सापिक चापका लिखोगे लिखोगे आप 0 से T यहाँ पर वेग देखो, अब वेग के सापिक यहाँ पर सीमा लगेगा, तो वेग आपका दोस्तों सुरू में क्या था, सुरू में क्या था, परेचो आपका वेग, सुरू में प्रामविक वेग था, यू, एवं लास्ट में अंत में आकर वेग आपका अंतीम वेग बन गया वी, यू, वी, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, यू, एवं यहाँ पर आप लिखोगे वी, ओके, बस यह आपने स्रीमा लगा दिया, बस समाकलन आपको कर देना है, आपका पहला समीकड तयार हो जाएगा, ठीक है, चलिए, इतना तो आपको पता है, तोरण आपका क्या यहाँ पर लिखते थे, एक समान है, तोरण आपका पूरी गती में एक समान रहता है, तो यहाँ पर जो आपका constant है परचों, वो तो आपका बाहर निकल जाता है समाकलन से, ठीक है, तो यह आपका a यह तो बाहर आगया, और 0 से t समाकलन लगा dt, बराबर का यहाँ पर dv का स समाकनलाइन है U से V, आप हैरचो आई रिली के समाकनलाइन करते हैue, D T के समाकनलाइन क्या बन जाएगा आपका T बन जायएगा god आपका T बन जाएगा और दो लिमिट है zero x t, zero x याँ लगा दिया यह आपका गुडा में है, बराबर में यहाँ से हिसका समाकन करेंगे तो dv का आपका v बन जाएगा कोई स्फर्मृल नहीं लगाना है u से v आपका बन जाएगा यहाँ पर लिमिट लग गया सिम्पली ठीक है ध्यान दे उसके बाद पहर चो आप आए लिमिट को रखते हैं लिमिट को यहाँ पर फूट करते हैं सिम्पली ठीक है तो लिमिट में सबसे पहले उपर वाले को इजद देंगे उपर आपका क्या है समय है ती है समय है उपर में आपका तो पहले टी को टी के जगा रखेंगे तो क्या बन जाएगा तो ती ही रहेगा सर ती ही रहेगा आप करें नीचे वाले को इज़्जत देते हैं नीचे आपका जीरों है । ट के जगह जीरों रखेंगें ट के जगह 0 का तो 0 राय है they are लुटनों को क्या करकें घटा देंगे चालिए और ए आपका गुडा में है जेली तरह यहाँ पर भी आपको उसी इकड़ आ गया, कैसे सर, यहाँ पर देको 80 बन गया, यहाँ पर देको V-U बन गया, यहाँ से U को इधर लेकर आओ, तो यहाँ पर आपका U को जैसे इधर लेकर आओगे, तो पैचो V बराबर आपका U, यहाँ पर U आके इधर प्लस में हो जाएगा पैचो, प्लस का 80 आपका रह 叫गा यापका प्रताम समिक्ड निकलकर आ गया हुखे तो इस तरह में आज में चलिए साुप आज्रिड करते हैं आ यहीं सेटें समिक्ड क्या लचाव बिझा। जो बच्ची नहें में जरू करिए दो सैनिते रहे जाएगा में फॉर्म खुर करें तो किसी तो वेग का सुत्र लिखेंगे यहाँ पर वेग का सुत्र होता है ds by dt, यहाँ पर भी उसी तरह dt को इधर गुड़ा कर दीजे, v dt बना कितना असान है, कोई तो दिक्कत है यहाँ पर इसको गुड़ा कर दिया, ओके, और यहाँ पर वेग, यह क्या है सर, यह तो देखा देख प्रिठी के चलिए, बराबर में आपका ds है, चलिए आप यहाँ तक आपने कर दिया है, तो आप ज्यादे समय नष्ट नहीं करते, और डिरेक्ट हम क्या कर देते, दोनों तरफ पेचो निच्चित समाकलन कर देते, क्या लिखेंगे निच्चित समाकलन करने पर, समाकलन, तो पेचो वही करेंगे, समाकलन कर चीन लगाएंगे, यू प्लस का 80, एवं, dt आपका गुड़ा में है, बराबर में समाकलन कर चीन लगाएंगे, आपका ds, ओके, अब लिमिट रिखते हैं, लिमिट को लिखते हैं, लिमिट किसके साब इस लिखेंगे पेचो, इस d के जा रहा है यह तो हमने शुरू में आपको देखाया एस विस्थापन यहां पर क्या है विस्थापन शुरू में विस्थापन कितना है अंत में विस्थापन कितना यह देखिए देखिए हमने गती करते थे वस्तु तो लिखा था हमने यहां पर कि वस्तु का जो शुरू में जीरो था लेकि अंत में जाकर विश्थापन उसने एस तैय कर लिया यानि कि लास्ट में आपका विश्थापन ऐसे ये भी देखो जीरो से एस तक जा रहा है तो यहाँ पर आप लिग देना जीरो से एस तक ठीक है अब थोड़ा बच्चों को लगेगा सर यह क्या है सर यहाँ पर यू प्लस एटी यहाँ पर दिया से तो इसको समझ में आ रहे तो यह दिया सका तो हम कर लेंगे सर ऐसा आएगा लेकिन इसका हम कैसे करें इसका हम कैसे करें तो घुडाना नहीं है पैचो आपको दिखने में घुड़ाव डर लग रहा है तो आप इसको तोड़ दो इसको आप क्या करदो पैचों कैसे तोड़ें तो भाई, ds, 0 से s तक, ओके, चलिए, आगे करते हैं, यही, यू आपका, जो तोण है, आपका, ये दोनों चीज़े बाहर निकाल दो, भाई, इन दोनों चीज़े आपकी नियत है, constant है, इन सभी चीज़ों को बाहर निकाल देते हैं, यू आपका भाहर आगया, 0 से t, dt, ए आ हमारा बाहर निकल गया, यहाँ पर t था, तो यहाँ पर कहीं t दिख रहा है, यहाँ पर आपको कहीं t दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो यू को बाहर निकालो, यहाँ पर t दिख रहा है, तो इसको अमने रख लिया अंदर, बाकी चीज़ों को बाहर निकाल दिया, ध् आपको ध्यान रखने यह परिक्चा में 0 से S, Ds, ओके, अब आईए समाकलन का सुतर लगाते हैं पैचो, ठीक है, चलिए, तो यह आपका बाहर रहा, यहाँ पर DT का समाकलन आपका T होता है, सीमा को लगा देते 0 से T, प्लस में, यहाँ पर A, T, T की पावर का है, यहाँ पर A, तो 1 प्लस 1, ओके, बागे सीमा तो है 0 से T, इसको उतार देना है, बराबर में, Ds का हो जाएगा, S आपका, 0 से S, आपको लिमिट लगा देना, ओके, चलिए, उसके बाद वही करेंगे, उपर वाले को इजद देंगे, फिट नीचे वाले को इजद देंगे, ठीक है, प्लस 1, 2 रहे गया, फिर माइनस में, T के जगह 0 रखो, भाई, T के जगह 0 खोगे, तो भाई, सब 0 हो जाएगा, बराबर में, आपका, S, S की जगह पहले, S रखो, फिर S की जगह 0 रखो, ओके, चलिए, तो यह आपका हो गया, पैरेचो, आईए आगे करतें, फिर इसका भी equation का derivation complete, गोंट हो के, तो इस तरह आपको करना है, सब्लीट है, तो जाथे को याड नहीं है, पैचो, बस हमने क्या किया, हमने क्या किया, यहाँ पर V हमको देखा-देखा से लग रहा था, यहाँ पर V हमको देखा-देखा से लग रहा था, तो V के जगह यह चीज़े रख कि एंधेल करें तो इन तोनों को मनें अलग अलग तोड़ दिया तो हम ने लगा दी जो हमारा सी शा पिक्स यह पर है यह लाघ डवाल टू इसका कोई समण्ध है readily suna land को इसको बाहर निकाला तो अटीका तो सब्वंध है तो आथमनेश संब्वन में कर दिया तो सब्वंक pomनेंत कर दिया deaf कोई भी डाउट नहीं बचना चाहिए ओके तो लिए ये सेकेंडरी वेशन हो गया आपका उसको भी कंप्लीट कर देते हैं तो पैर बच्चो आये थर्ड एक्वेशन को डरिवेट करते हैं और हमने ट्रिक में आपको बताया था तुम्हारा वेक तुम्हारा यानि कि दुबारा हम दोस्तों तौर्ण का सुतर लिखेंगे तौर्ण आपका होता है बी वी बाई डी टी ओके और यहां पर एक छोटा सा का ट्विष्ट होगा यहां और इस ट्विष्ट को आपको याद रखना है क्या ट्विष्ट हम करते हैं पैरचो बहुत ही ज्याद है काफी बच्चे दोस्तों छोड़ देते हैं लेकिन अगर आपने कर लिए तो भाई ऐसा ही लोग को टॉपर बनते हैं जो हारी चीज को सम बढ़ा करेंगे ठीक है उपर नीचे गुड़ा करेंगे ठीमफली किस्ता इस का चलिए तो क्या ट्विष्ट हो का यहां पर आपको ध्यान देना है यहां पर तॉण बराबर हो जाएग आपका दीवी डि ली नीचे आपको इस बिचो लाना है इसको बस इंटर्चेंज कर इस दोनों को इंटर्चेंज जैसा ही आपको तो आपको ट्विस्ट मालूम चल जाएगा आए देखते हैं यहां पर पैच्चो डियस के नीचे यह डीटी चला गया इंटर्चेंज हमने कर दिया आपको ट्विस्ट दिखा क्या है सर देखो यहां पर साब साब लिखा हुए ड दियस बाई डिटी और दियस बाई डिटी हम सभी जानते हैं दियस बाई डिटी आपका पैच्चो वेगी तो होता है वेगी तो होता है तो यानि इसके जगह सर आपको क्या कर देना है वेग लिख देना है यहां बच्चो यानि कि एक्सलेशन बराबर आपका यहां पर वी तो आइए करते हैं दोनों तरफ ऐसा चीन लगाएंगे लिमिट लिखेंगे लिमिट किसके साफ इस लिखेंगे दोस्तों इस दी के साथ जो गुड़ा में यहां पर वेग है तो वेग आपका शुरू में क्या तब यू था अंतिन में वेग वी था यहां पर एस के साफ है यहां पर क्या लिख वहाए एक्सलेशन लिखा हुए एक्सलेशन का दोस्तों विश्थापन के से कोई सम्मंद नहीं है तो इसको बाहर निकालो क्यों है यहां पर प्रसांद कर रहा है तो एक बाहर निकाला जीरो से एस तक हम ने इसको लिखा और यहां पर दी इसको लिख तो गात में एक जोड़ दो और नीचे वही उतार देना है बस यही फाउला लगता है फिर आपका दोस्तों यह चीजे होती है यह लिमिट बाहर हम लगा देते इस तरह ठीक है और इसका इसका तो हमने किया ही नहीं यार डीयस का तो किया ही नहीं तो डीयस का भी आए नीचे लिखते डीयस का होता है आपका एस और लिमिट आपका जीरो से एस तक आपका रहेगा हो कि ए को ए उतार दिया बराबर में पैचो यह क्या बन गया वी का स्क्वार बन गया बट्टे में दो बन गया और यू से वी आपका बन गया बस आपका समिकर निकल के आ जाने वाला ह पैचो गड़ा सुग गया है लेकिन concept हमां समझा की मानेंगे पैचो क्या है आपका यहाँ पर देखो A का A रहा पहले उपर वाले को जद देंगे तो V के जगा आप क्या हो जाएगा यू आजाएगा यू का स्क्वार बटे दो लिखो गए ओके और माइनस का चीन लगा देना है नीचे ठीक है चलिए अब आगए आपका समिकर भी यहाँ पर देको गुड़ा करोगे तो A S बनेगा बराबर में देखो यहाँ पर क्या है एक बटा 2 क 파 men आ गया है पैच्व वी का स्क्वार माइनस ईू का स्क्वार दो नगो के नीचे में 2 है तो 2 को बाहर खीच लिया ऐसे यह एसे 2 को उठाए ऐसे खीच कर नीचे कर दिया पस यहीं काम किया है डरना मत बायवारी श्टोएं optimal काफी करते कि यह क्या होगे यह क्य लग रहा है इसको ऐसे किया बराबर में v square minus का u square ओके फिर उसके बाद देखिए इस चीज को ये चीज है minus में इसको इधर भेज देते इधर आएगा तो क्या हो जाएगा प्लस में हो जाएगा तो finally आपका v square बराबर में आपका दोस्तो प्लस का u square प्लस का 2as जो कि आपका र चोठी के सबसे पहले क्या किया तौन का formula लिखा dv by dt फिर हमने एक twist खेला twist क्या खेला प्लस ओपर नीचे ds का गुड़ा कर दिया ओपर भी ds नीचे भी ds ठीक है twist कब आया जह हमने dt को ds के साथ interchange कर दिया dt को इधर ds को इधर तो dv by ds dt को इधर लिया तो ds by dt यही आपका वेग बन गया ओके फिर यहीं दोस्तो हमने वेग लिखा यहाँ पर फिर वही क्याम किया ds को इधर गुड़ा कर दिया पैचो और v dv तो आपका रहा फिर दोनो आप असान तरीके से डरिवेट कर सकते हो खुश से आप कॉपी पे दोस्तों यह सब डरिवेशन लिखोगे ना तो आपको खुदी दोस्तों एक दो बार में ही आजाने वाला है तो बहुत इंपोर्टेंट है तो हमने आपको करा दिया इसाम से पहले आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करके जाहिएगा कहीं से भी कोई डरिवेशन आ सकता है आठ इंपोर्टेंट डरिवेशन इसले ही तो हमने आपको बताए है तो बस उनी आठ डरिवेशन को आपको त्यार करना ही है ठीक है अगर आपको डॉपर बरना है तो पहले चुप करते हैं वीडियो को यहीपर इंड जान से पहले यही कहेंगे कि वीडियो अच्छे लेगी तो छूटा सा लाइक करो करके जायेगा और किसी भी मित्र यार को पैच्छो आप एक सेर अवस्थ करिएगा एक सेर अवस्थ करिएगा समली जेगी हमारी मेनत आपकी सफर हो जाएगी ठीक है एक सेर आप करके चाहिएगा और लाइक वगेरा सब्सक्राइब करके हमारे साथ जूड़ जाए इस चैनल पर ताकि आपको हर एक चीज फिजिस्ट केमेश्टी मैस हिंदी इंगलिस सब कुछ आपको मिले ठीक है और कमेंट बोक्स में आप बता सकते हो कमेंट बोक्स में आप आपको बैस्ट आफ लख में तो यह रही पैचो सारे इंपोर्टेंट डेरिवेशन की प्लेरी जिसमें सारे इंपोर्टेंट डेरिवेशन हमने कराए हुए ठीक है जाए और देखिए